नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार UC LIVE पे। मेरा नाम है आशुतोष और आज आपके लिए फिर से एक नया सेशन लेके आया हूं जिसमें हम प्रीवियस ईयर का पेपर डिस्कस करेंगे, जो कि आपके mts का एक प्रीवियस ईयर का पेपर है। आप सभी को पता है हम यहाँ पे हर दिन एक प्रीवियस ईयर का पेपर डिस्कस करते हैं। तो आज फिर से हम mts के पेपर को डिस्कस करेंगे क्योंकि आपका mts का एग्ज़ाम बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। तो ये जो पेपर है सिर्फ mts का लेवल ही नहीं है, बाकी जो भी आप एग्ज़ाम दोगे वहाँ पे भी इसी तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। हर क्वेश्चन को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सॉल्व कीजिएगा और मेरा आंसर देने से पहले आप इस आपका आंसर आना चाहिए। सबसे पहला काम, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने। आपको बोला है in a certain code R A plus F E is written as this, A B plus J C is written as this और ए सी प्लस बी डी आपको कोड बताना है। तो मैं इसको सॉल्व करूंगा, उससे पहले आपने इसको सॉल्व करना है और अपना आंसर मुझे देना है, जैसा कि हम अभी तक करते आ रहे हैं। ठीक है, मैं लिखता हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिए। R A plus F E और इसका कोड दे रखा है आपके पास two four six, A B plus J C और इसका कोड दे रखा है वन वन फाइव। तो सबसे पहला काम होता है प्लेस वैल्यू लिखने का। तो प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं, इनकी क्या क्या होती है। अठारह और एक, यहाँ पे आ जाएगा छः और यहाँ पे आ जाएगा पाँच। ठीक है, अगर आप यहाँ पे देखो तो टू फोर्टी सिक्स कैसे बन सकता है। अठारह और छः को मैं अगर ऐड कर देता हूँ तो मेरे पास आ जाता है ट्वेंटी फोर, पाँच और एक छः जोड़ देता हूँ तो मेरे पास आ जाता है सिक्स। तो यहाँ पे मेरे पास एक लॉजिक हो सकता है, इन दोनों का सम और इन दोनों का सम। ठीक है, इसको कंफर्म करते हैं यहाँ से वन टू टेन और थ्री, यहाँ पे आ जाएगा वन और टेन का एडिशन हो जाता है इलेवन, थ्री और टू कितने हो गए फाइव। यानी कि मेरा लॉजिक कंफर्म है, पहला डिजिट पहले के साथ जोड़ा गया है और दूसरा डिजिट दूसरे के साथ जोड़ा गया है। मेरे से पूछा है A C plus B D का, ठीक है जी, इसका बताना है। तो वन थ्री टू और फोर, तो वन और टू कितने हो जाएंगे, थ्री हो जाएगा, और फोर और थ्री कितना हो जाएगा, थर्टी सेवन हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी आपका थर्टी सेवन इसका राइट आंसर होगा। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, उम्मीद करता हूँ आपने भी कर दिया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास मैथमेटिकल ऑपरेशन का दे रखा है, आपको इसको इंटरचेंज करके बताना है आपका क्या लॉजिक आ रहा है। ठीक है, एक एक्सप्रेशन को इंटरचेंज करके बताना है, तो सॉल्व करना और थर्टी सेवन बताना है कि कौन सा एक्सप्रेशन इसको इंटरचेंज करके थर्टी सेवन आता है। तो हमारा सबसे पहला यूज़ क्या होता है, जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट प्ले करता है रूल, वो होता है डिवीज़न का। अगर मैं प्लस की जगह डिवाइड करता हूँ तो मेरे को पता है कट जाएगा। चलिए तो इसको करते हैं, twenty seven divided by three और यहाँ पे आ जाएगा plus eighty one into ninety three minus fifty seven. तो यहाँ पे मेरे पास आ गया nine plus eighty one into ninety three. अगर आप इसको सॉल्व करोगे और सब्ट्रैक्ट करोगे तो थर्टी सेवन तो आपके पास नहीं आएगा, मतलब ऑप्शन ए एलिमिनेट कर सकते हो। ठीक है जी, चलते हैं सेकंड वाले की तरफ। यहाँ पे देखो तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा और प्लस की जगह, ठीक है माइनस आ गया और यहाँ पे प्लस आ जाएगा, लेकिन इससे भी हमारे को कोई फ़र्क पड़ता हुआ नज़र नहीं आ रहा क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा मल्टीप्लिकेशन है। तो थर्ड को करके देखते हैं। अब थर्ड में क्या है, मल्टीप्लाई की जगह आ जाएगा प्लस का है, ठीक है ट्वेंटी सेवन और प्लस की जगह आ जाएगा मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे आ जाता है three divided by eighty one plus ninety three minus fifty seven. इसको मैं लिखता हूँ twenty seven into three into one upon eighty one plus ninety three minus fifty seven. तो मेरे को पता है ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन से कट जाएगा। अब नाइन्टी थ्री को फिर फिफ्टी सेवन सब्ट्रैक्ट करना है, तेरह में से सात गए बचे छः, आठ में से मेरे पास सॉरी आठ में से पाँच गए बचे चार, मतलब यहाँ से भी नहीं हो पा रहा। अब यहाँ पे मेरे पास लास्ट डिजिट एक मिसिंग है, ठीक है, मेरे पास एक लास्ट डिजिट यहाँ से मिसिंग। एक बार इसको कंफर्म कर लेते हैं, हमने ठीक तो किया है। ये पूछा गया था after changing sign value of the given we thirty seven, thirty seven होना चाहिए। यहाँ पे इसको कर रहे थे ट्वेंटी सेवन प्लस की जगह आ जाएगा इंटू थ्री और डिवाइडेड बाय एट्टी वन और यहाँ पे आ जाएगा plus ninety three minus fifty seven. तो यहाँ से अगर मैं देखूँ तो मेरे पास twenty seven into three into one upon eighty seven eighty one, ठीक है। तो थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स और यहाँ पे बचा टू ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस से तो सत्ताईस कट गए, मतलब यहाँ पे मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। तो यहाँ से सत्ताईस से सत्ताईस कट गए, नाइन्टी थ्री में फिफ्टी सेवन सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो यहाँ पे तेरह में से, अच्छा एक मिनट या एक मिनट, यहाँ पे वन बचा ना, one plus ninety three minus fifty seven, तो नाइन्टी थ्री और ये हो जाएगा नाइन्टी फोर, फिफ्टी सेवन सब्ट्रैक्ट करता हूँ, चौदह में से सात गए बचे सात, आठ में से पाँच गए बचे तीन, बिल्कुल सही। अब आ चुका है। पहले क्या गलती कर दी थी, यहाँ पे इस वन को हमने मिस कर दिया था और बोर्ड मास के हिसाब से ये वन मिस नहीं होना चाहिए था, ये वन ऐड होना था। तो जैसे इसको ऐड किया तो ऑप्शन नंबर सी मेरा क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। क्लियर है। इस क्वेश्चन को एक बार आप खुद भी ट्राई कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास एक फिगर दे रखा है, आपको बताना है कौन सा फिगर इसको रिप्लेस करेगा। इस फिगर को आपने कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले मेरे को ये फिगर अंडरस्टैंड करनी है हो क्या रहा है। यहाँ पे देखो, कलर चेंज करता हूँ तो यहाँ पे ये जो फिगर बन रही है वो कुछ इस तरह से बन रही है, ऊपर की तरफ देखो तो डेफिनेटली यहाँ पे भी ऊपर की तरफ कुछ ऐसे ही बनेगा, यहाँ पे इस तरह से बनेगा, मतलब मेरा जो शेप आएगी वो इस तरफ आएगी। तो ये वाला एलिमिनेट हो जाएगा और ये वाला भी एलिमिनेट हो जाएगा। अब मेरे पास ये दो शेप्स बची, ठीक है। अब जो शेप के साथ यहाँ पे जो ये वाली शेप इस तरफ ऊपर की तरफ आएगी, ना कि नीचे की तरफ, तो यहाँ पे इसने नीचे की तरफ बना दिया है, मतलब इसको मैं डेफिनेटली एलिमिनेट कर सकता हूँ। तो एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर सी, वही मेरा क्या होगा, राइट आंसर होगा, वही इसको रिप्लेस कर सकता है। तो यहाँ से जो इमेज बनेगी वो बनेगी ये, और यही इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ रखा है श्लोक का। मेरे पास दो स्टेटमेंट दे रखी है, बोले सम एप्पल आर ऑरेंजेस और नो ऑरेंजेस ग्रेप्स, ठीक है। मैं इसको बनाता हूँ, आप इसको अपने हिसाब से ट्राई कीजिएगा। सम एप्पल आर ऑरेंजेस और नो ऑरेंज इज ग्रेप, ठीक है। अब बोला सम ग्रेप्स आर एप्पल, क्या कुछ ग्रेप्स आपको एप्पल दिख रहे हैं? आप बोलोगे सर बिल्कुल नहीं दिख रहे, ये तो हो गया फॉल्स। आगे बोला सम ऑरेंज आर एप्पल, क्या कुछ ऑरेंज आपको एप्पल दिख रहे हैं? आप बोलोगे बिल्कुल सर, यहाँ पे कुछ ऑरेंज एप्पल दिख रहे हैं। इसका राइट आंसर आ जाएगा option number A, only conclusion second follow. Clear है जी? तो यहाँ पे राइट आंसर आ चुका है ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलो। उम्मीद करता हूँ आपने भी इसको कर दिया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास सिटिंग अरेंजमेंट का आ रखा है, क्या दे रखा है मैं इसको पढ़ता हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिए। बोला एट फ्रेंड्स जे किंग लिशा मोना निया, और ठीक है इनके नाम दे रखे हैं, are sitting around a circular table facing the centre. ठीक है, सारे के सारे आठ पर्सन है, यहाँ पे सर्कल बना लेते हैं, one two three four five six seven eight, सारे के सारे सेंटर की तरफ फेस कर रहे हैं। अब बोला J is sitting second to the right of P U, ठीक है, पी से सेकंड राइट पे आ जाता है मेरा जे, पहली कंडीशन। आगे बोला P who is third to the right of K, ये किसके थर्ड राइट पे है, के के थर्ड, यहाँ पे मैं के के थर्ड राइट पे आ जाता है मेरा पी, ठीक है। आगे बोला M is sitting second to the left of O, O से सेकंड लेफ्ट पे एम आ जाता है, चलिए जी बना लेते हैं। बोला O is who sit between P and J, O जो है वो पी और जे के बीच में कहीं पे बैठता है, थर्ड कंडीशन। बोला Lisa is not neighbour of K, L K के साथ नहीं बैठेगा तो यहाँ पे बना लेते हैं, और एन के साथ, एल एन के साथ भी नहीं बैठता, तो ये कंडीशन हमारे पास दे रखी है। चलिए जी, तो यही कंडीशन थी। अब इनको बनाते हैं, आपको देखना है सबसे ज़्यादा प्लेसेस कौन सी कंडीशन फिल कर रही है। तो आपको पता है ये वाली कंडीशन सबसे ज़्यादा प्लेसेस फिल कर रही है, के से थर्ड राइट पे पी, तो के लिखा वन टू छोड़ के पी आ गया, पी से सेकंड राइट पे जे, तो पी से एक छोड़ के जे आ जाएगा यहाँ पे। अब मेरे को पता है पी और जे के बीच में आ जाता है ओ, तो ओ आ जाएगा मेरा यहाँ पे। ये मेरी कंडीशन हो चुकी है, ये भी होगी ये भी होगी। अब बोला ओ से सेकंड लेफ्ट पे एम, ओ से एक छोड़ के एम यहाँ पे आ जाएगा, बिल्कुल सही है।
अब मेरे को पता है यहाँ पे एक कंडीशन थी कि के के साथ एल नहीं आ सकता, मतलब एल डेफिनेटली ये दो प्लेसेस पे नहीं आएगा, तो एल के लिए सिर्फ एक ही प्लेस बचा, कौन सा, ये वाला। और एल एन के साथ भी नहीं आएगा, मतलब एन यहाँ पे नहीं आएगा, तो एन मेरा आ जाएगा यहाँ पे। अब एक जो पर्सन बचा है वो आ जाएगा मेरा यहाँ पे, और आपका क्वेश्चन हो चुका है सॉल्व। तो बचा कौन सा, जे भी हो गया, के भी हो गया, एल भी हो गया, एम भी हो गया, एन भी हो गया, ओ भी हो गया, पी आर बचा है, तो ठीक है, तो आर आ जाएगा मेरा यहाँ पे। बोला है who is sitting immediate right of king, K के इमीडिएट राइट में कौन है, तो आपको पता है एन, एन से नहीं, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आ चुका है। क्लियर है जी। तो बहुत ईजी क्वेश्चन हो जाते हैं अगर आप इनकी कंडीशन लिख लो। अगर आपको कंडीशन लिखने आती है ना तो ये क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हो, कभी भी गलती नहीं करोगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है एक फिगर, आपको बताना है कौन सा क्वेश्चन मार्क को रिप्लेस करेगा। इन क्वेश्चनों को करने का सही तरीका क्या होता है, सबसे पहले हमें अंडरस्टैंड करना होता है कि फिगर में हो क्या रहा है। अगर आप पहले फिगर में देखो तो बी इंटू माइनस और डिवीजन अपने अपनी पोजीशन पे। अब यहाँ पे देखो बी ने एक पोजीशन चेंज कर दी, बी नीचे की तरफ गया, इसने अपनी पोजीशन यहाँ चेंज कर दी, ये यहाँ पे चला गया और ये यहाँ पे चला गया, ठीक है। अब यहाँ से बी ने फिर से पोजीशन चेंज कर दी। अब आपको पता है बी डेफिनेटली ऊपर की तरफ आएगा, तो जहाँ जहाँ पे बी ऊपर आता है उसको रखो, बाकी एलिमिनेट, यहाँ पे एलिमिनेट और बाकी जगह बचा हुआ है। अब बी के बाद अगली डिजिट कौन चेंज करेगा, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे आएगा, यहाँ पे इसने प्लस लिखा है एलिमिनेट, यहाँ पे और यहाँ पे सेम है। अब मल्टीप्लिकेशन के बाद आना चाहिए डिवीजन, यानी कि डिवीजन आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा डिवीजन। यहाँ पे इसने लिखा है सब्ट्रैक्शन, ये भी एलिमिनेट, मतलब ऑप्शन नंबर ए बचा, वही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है जी। इन क्वेश्चनों को हम एलिमिनेशन मेथड से करते हैं ताकि हमारा गलती का चांस कम हो जाए और हमारे एक्यूरेसी के साथ अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कोडिंग डी कोडिंग का दे रखा है, एक बार आप इसको खुद ट्राई कीजिए। क्या बोला है, हिंट का कोड दे रखा है फाइव, ग्रैंड का दे रखा है फोर और पोल का पूछा है। मैं लिखता हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिए। एच I N T S इसका कोड दे रखा है फाइव, जी आर ए डी इसका कोड दे रखा है फोर और पी ओ एल का पूछा है। तो ये क्वेश्चन तो दिखते लिखते ही हो चुका है, लिखते ही आपका आंसर आ चुका होगा। कैसे, इसमें देखो कितने डिजिट है, one two three four, four आ गया, one two three four five, five आ गया। इसमें कितने डिजिट है, तीन, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी मेरे पास क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन था, आराम से आप इसको कर सकते थे अगर आपके कंसेप्ट अच्छे होंगे, ठीक है। अगर आपको बेसिक आता है ना तो आप हाई लेवल से लेके जो मर्जी क्वेश्चन दे दो आप कर लोगे, लेकिन अगर आपको बेसिक ही क्लियर नहीं है तो आपको मुश्किल होगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से कोडिंग डिकोडिंग दे रखी है। एक्शन का कोड दे रखा है थर्टी सिक्स, पिज्ज़ा का दे रखा है ट्वेंटी फाइव। तो मैं इसको लिखता हूँ ए सी टी आई ओ एन, इसका कोड दे रखा है थर्टी सिक्स और पिज़्ज़ा का कोड दे रखा है ट्वेंटी फाइव। ठीक है जी, प्लेस वैल्यू लिखते हैं वन थ्री ट्वेंटी नाइन फिफ्टीन और फोर्टीन। अगर मैं इसका सम करूं तो बीस एक नौ उनतीस तीस, सम से तो नहीं होगा क्योंकि इसका सम तो बहुत बड़ा है, क्योंकि ये तो थर्टी सिक्स से तो ज़्यादा ही आएगा। इसका देख लेते हैं सिक्सटीन नाइन ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सिक्स और वन और एक दस सोलह छब्बीस तो यहीं पे हो गए, यानी कि सम की बात नहीं है। अगर लास्ट के इसको सब्ट्रैक्ट करूँ ट्वेंटी सिक्स माइनस तो one two three four five six. अच्छा यहाँ पे इसके लेटर कितने हैं सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर कितना हो गया thirty six. One two three four five, five letter है तो फाइव का स्क्वायर कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। अच्छा जो नंबर दे रखे हैं मतलब प्लेस प्लेस वैल्यू का काम नहीं है इसमें, जितने डिजिट है यहाँ पे पाँच डिजिट है तो उनका स्क्वायर, यहाँ पे छः डिजिट है तो उनका स्क्वायर। मेरे को पूछा है गैलरी का, ठीक है, किसका पूछा है G A L L E R Y, तो इसमें कितने डिजिट है one two three four five six seven, seven seven का स्क्वायर कितना होता है फोर्टी नाइन। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर आ गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है एक बहुत लंबी स्टेटमेंट दे रखी है, लेकिन क्वेश्चन आपके सामने ये दे रखा है, ठीक है। तो आपको बताना है जैसे ट्वेल्व टू टू फाइव से रिलेट कर रहा है, टेन वन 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 सिक्स nine से रिलेट कर रहा है, फोर्टीन किससे रिलेट करेगा। तो अगर आपको थोड़ा सा नॉलेज होगा तो टू टू फाइव किसका स्क्वायर होता है, फिफ्टीन का स्क्वायर होता है, ये थर्टीन का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे तो आपको बारह दे रखा है और यहाँ पे पंद्रह का स्क्वायर है, तो आप वो बोल सकते हो कि बारह में अगर मैं तीन का एडिशन करूँ तो फिफ्टीन आता है और फिफ्टीन का स्क्वायर यहाँ पे दे रखा है। तो टेन में भी अगर मैं तीन का एडिशन करूँ तो थर्टीन आता है और थर्टीन का स्क्वायर दे रखा है वन सिक्सटी नाइन। तो मेरे पास यहाँ पे डिजिट क्या दे रखे है फोर्टीन, फोर्टीन में तीन का एडिशन करने पे आ जाता है सेवनटीन, सेवनटीन का स्क्वायर करने पे आ जाता है टू एट नाइन और यही इसका क्या होगा राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आराम से आप कर सकते थे अगर आपको स्क्वायर क्यूब और ये वाले लॉजिक पता होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से मेरे पास एक लेटर सीरीज का दे रखा है, बोला फिफ्थ लेटर क्लस्टर जो रिलेट कर रहा है वैसे सेकंड भी रिलेट कर रहा है, मतलब ये आपस में रिलेट कर रहे हैं, ये भी रिलेट कर रहे हैं, आपको यहाँ से रिलेशन ढूंढना है। तो मैं इसको लिखता हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। F A P N T E S A और मेरे से पूछा किसका है, पी यू एन।
तो डी और जी में पहला गैप देखते हैं, इसकी वैल्यू होती है फोर और इसकी होती है सेवन प्लस थ्री का, मतलब पी में भी प्लस थ्री होगा सिक्सटीन और प्लस थ्री नाइनटीन, नाइनटीन पे आ जाता है एस, सभी में पहला डिजिट कॉमन है। अगला चलते हैं ए और एफ में वन और सिक्स, यहाँ पे फाइव का एडिशन, तो यू की वैल्यू कितनी होती है ट्वेंटी वन और फाइव यानी कि ट्वेंटी सिक्स पे आ जाता है जेड, ठीक है। अब टी और ए में देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी देखो टी और ए में देखो तो ये तो होता है ट्वेंटी और इसका अगर मैं अल्फ़ाबेटिकली देखूँ तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे भी प्लस सेवन और यहाँ पे भी प्लस सेवन, यानी कि एन में मेरे को प्लस सेवन करना पड़ेगा। एन की वैल्यू होती है चौदह, चौदह में सात जोड़ूंगा इक्कीस, इक्कीस पे आ जाता है यू, तो एस जेड यू यानी कि ऑप्शन नंबर ए मेरा क्या होगा, राइट आंसर होगा। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा सर आपने इसको ट्वेंटी सेवन क्यों लिया, जेड की प्लेस वैल्यू होती है ट्वेंटी सिक्स, जेड के ऊपर आ जाता है ए जिसको मैं बोलता हूँ ट्वेंटी सेवन, बी को बोलूँगा ट्वेंटी एट। इसको आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आपको इस तरह से देखने को मिलता है क्वेश्चन को, ठीक है जी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से लेटर सीरीज का है। अगर आप देखो तो इस शिफ्ट में लेटर सीरीज के बहुत सारे क्वेश्चन आ रखे हैं। आपको दे रखा है एस बी, इसका रिलेशन है वी वाई के साथ, जी एन का रिलेशन आपको बताना है। तो फिर से वही काम है प्लेस वैल्यू का, तो एस की वैल्यू और वी की वैल्यू लिख लो। एस की वैल्यू होती है नाइनटीन और इसकी होती है ट्वेंटी टू, यानी कि थ्री का एडिशन यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे अगर आप वैल्यू देखोगे ट्वेंटी एट और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे माइनस थ्री का डिफरेंस आ रहा है। एक मिनट रुकिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तो क्या हो रहा है, एक प्लस थ्री हो रहा है और एक माइनस थ्री हो रहा है, तो यहाँ पे मेरे को प्लस थ्री करना पड़ेगा। तो जी की वैल्यू मेरे पास कितनी होती है, जी की वैल्यू होती है सेवन, सेवन में थ्री जोड़ूंगा तो जे आ जाएगा। अब जे से सिर्फ दो ही ऑप्शन स्टार्ट होते हैं। एन की वैल्यू होती है फोर्टीन, फोर्टीन माइनस थ्री तो मेरे पास आ जाएगा इलेवन, इलेवन पे कौन सा डिजिट होता है के, तो जे के इसका क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है, एक मिनट रुकना। चलिए ऑप्शन नंबर सी इसका क्या आ चुका है, राइट आंसर आ चुका है। तो अच्छा क्वेश्चन था, आराम से आप कर सकते थे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर सेशन अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो को। नेक्स्ट आ रखा है रॉक, रॉक का दे रखा है जे डी एन एस आपसे। अच्छा इसी को रिलेट करके आपको बताना है इन चार में से कौन सा डिजिट है जो सेम लॉजिक फॉलो कर रहा है। इसकी प्लेस वैल्यू लिखते हैं अठारह, पंद्रह, तीन, ग्यारह, दस, चार, चौदह और उन्नीस। अगर आपने प्लेस वैल्यू लिखी होंगी तो आपके दिमाग में तो सामने इसका लॉजिक आ चुका है। ग्यारह और दस में आप बोलोगे माइनस वन का यहाँ पे डिफरेंस आ चुका है। अठारह से उन्नीस पे गए तो यहाँ पे तो प्लस वन का आया, यहाँ पे गए फिर से प्लस वन का आया, और यहाँ से यहाँ पे गए तो माइनस वन का आया। मतलब क्रॉस हुआ, पहला plus one minus one plus one minus one, ठीक है। अब पहले डिजिट को देखते हैं डब्ल्यू ए आर टी, S S Z X twenty three twenty four. यहाँ पे तो प्लस वन मेरे को दिख रहा है, टी और एस में माइनस वन भी दिख रहा है, आर और एस में देखते हैं तो यहाँ पे मेरे को फिर से प्लस वन दिख रहा है और ए और जेड में माइनस वन दिख रहा है। मतलब डेफिनेटली इसका जो राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए ही आ चुका है। तो पहले ही ऑप्शन से आपका राइट आंसर आ चुका है। क्लियर है जी? इजी क्वेश्चन हो जाएंगे अगर आप प्लेस वैल्यू एक बार याद कर लो, ठीक है। रीजनिंग में कुछ नहीं है, आपको जस्ट प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, ए से लेके एम तक, एन से लेके जेड तक, और इनके ऑपोजिट का भी पता होना चाहिए। जैसे ऑपोजिट का सम आपको पता है हमेशा कितना बनता है, 27 बनता है। ऑपोजिट का सम क्या होता है, 27 बनता है। मान लो मैंने लिखा ई, ई की वैल्यू क्या होगी 5, तो ई के ऑपोजिट में क्या आएगा आपको पता है वही डिजिट आएगा जो 27 बनाएगा। तो 27 के लिए क्या आना चाहिए, 22। 22 की किसकी वैल्यू होती है, अवी की वैल्यू होती है। इस तरह से आपको ये याद होना चाहिए। क्लियर है जी? तभी आपके क्वेश्चन आराम से निकल सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको फिर से वही लॉजिक है, वही क्वेश्चन है और वही कंसेप्ट दे रखा है। क्या किया है, 12 का थर्टी थ्री से रिलेट किया है, 31 का 71 से रिलेट किया है, 79 को रिलेट करके बताना है। तो अगर आप देखो तो क्या हो सकता है, 12 और 33 में अगर मैं 12 का 2 टाइम्स कर देता हूँ, 12 का 2 टाइम्स कर देता हूँ तो 24 आ जाता है और प्लस उसमें मेरे को कितना करना पड़ेगा, 9 करना पड़ेगा 33 तक जाने के लिए। एक लॉजिक हो सकता है। यहाँ पे भी 31 का 2 टाइम्स करते हैं, 2 और 3 2 ज़ा 6, 62 प्लस 9 बिल्कुल सही 71 आ जाता है। तो लॉजिक क्या दे रखा है, इसका डबल और फिर प्लस 9, इसका डबल और फिर प्लस 9। अब 79 का 2 टाइम्स करते हैं तो 18, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, वन फिफ्टी एट, वन फिफ्टी एट में 7 का एडिशन करने पे मेरे पास लास्ट में मेरे को चाहिए 7। अब लास्ट में 7 किस डिजिट में आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही मेरा क्या होगा, राइट आंसर। क्लियर है? तो आपको इस तरह से सॉल्व करना होता है पेपर, क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। डिजिट से भी खेल सकते हो, लास्ट डिजिट के साथ खेल सकते हो, ऑप्शन के साथ खेल सकते हो, आपको जल्दी से जल्दी एक्यूरेसी के साथ आंसर निकालने होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से अरेंजमेंट है। 6 boy B one B two B three four five six are sitting around a rectangular table facing the centre. Rectangular table है और सारे के सारे सेंटर की तरफ फेस कर रहे हैं, ठीक है। क्या बोला है, 2 boys are sitting on each long side, 1 2 3 4, अच्छा 6 है और तो शॉर्टर में एक एक आ जाएगा। चलिए अब क्या बोला, B one sit second to the left of the B six, B six से बी वन सेकंड लेफ्ट में आता है। चलिए बोला B four sit second to the left of B five, B five से बी फोर मेरा यहाँ पे आ जाएगा। चलिए आगे वाला B five is immediate neighbour of B six and B two. B five जो है बी सिक्स और बी टू के साथ में बैठता है। B five is not sitting opposite B four, B five के ऑपोजिट बी फोर नहीं आना चाहिए। बी वन इज सिट, अच्छा क्या लिखा, B one is not sitting on a shorter side, मतलब बी वन जो आएगा ये कौन सी साइड में आएगा, लॉन्गर साइड में आएगा। अच्छा आगे पूछा आपको विच पेयर सिट कहाँ पे बैठता है, ठीक है। अब आपको इतना तो पता है बी वन क्या आएगा, लॉन्गर साइड में आएगा। तो बी वन से आपके पास दो पॉसिबिलिटी बनती है, एक बी वन यहाँ पे भी आ सकता है और बी वन यहाँ पे भी आ सकता है। तो मैं बी वन को यहाँ पे ले लेता हूँ, चलो ऊपर की तरफ लेता हूँ, ठीक है, ताकि अच्छे से बने क्वेश्चन। पहले कलर चेंज कर, बी वन को मैं यहाँ पे लेता हूँ। अब बी वन बी सिक्स से लेफ्ट पे है, तो अगर मैं बी सिक्स रखूँ तो ये तो राइट हो जाएगा, तो एक छोड़ के बी सिक्स मेरा कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे। बी सिक्स से राइट और बी सिक्स से लेफ्ट में आ जाएगा यहाँ पे। अब मेरे को पता है बी सिक्स के साथ बी फाइव और बी फोर भी बैठता है, है ना, सॉरी बी सिक्स के साथ बी फाइव बैठता है और बी फाइव के साथ बी टू बैठता है। अगर मैं बी सिक्स यहाँ पे है, बी फाइव यहाँ पे रखता हूँ तो बी टू के लिए तो जगह ही नहीं बची, मतलब बी फाइव मेरा यहाँ पे नहीं आएगा। एक तो पॉसिबिलिटी यहाँ पे है कि बी फाइव यहाँ पे नहीं आएगा, तो बी फाइव के लिए जगह कौन सी बची, ये वाली बची। अब बी फाइव यहाँ पे है तो बी फाइव के साथ में बी टू भी आता है और बी फाइव के सामने बी फोर मेरा कभी भी नहीं आएगा, ये तो मेरे को पता है। अगर बी फोर वहाँ नहीं आएगा तो बी फोर के लिए जगह कौन सी बची, ये वाली। अच्छा बी फोर तो यहाँ से यही तो आ रहा है, लेफ्ट में बोला है ना, राइट एक छोड़कर लेफ्ट में बी फोर यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा बी टू, बी टू तो हो चुका है, बी थ्री आ जाएगा, है ना, बी थ्री। तो आपका पूरा का पूरा डायग्राम बन चुका है। जस्ट आपको क्या करनी थी, कंडीशन लिखनी थी और एक ही कंडीशन में आपका सोल्यूशन आपके पास आ चुका है। क्लियर है? और ये 99% एक्यूरेसी के साथ आया हुआ है। अब आपसे पूछा है which pair of boys sitting on a shorter side. Shorter side में कौन है, बी फोर और B two, B four B two B four B two, option number B आपका राइट आंसर आ चुका है। क्लियर है जी? उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर नहीं आया तो एक बार वीडियो को फिर से रिवाइंड करके देखिएगा, आपको ये क्वेश्चन समझ आ जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। चलिए जी, मिरर इमेज बतानी है इस कंसेप्ट में। अब आपके सामने एक डायग्राम दे रखी है, आपको इसकी मिरर इमेज बतानी है। तो मिरर इमेज में मैंने आपको एक छोटा सा कंसेप्ट बताया था कि जो राइट साइड होगी वो लेफ्ट में चेंज हो जाएगी और टॉप और बॉटम में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर है जी? आपको बता रखा है। अगर आप देखो बी से तो मतलब मेरा लेटर यहाँ से चलेगा। अब आपको यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड लगाना है, ठीक है। चलो जी, तो लगाते हैं।
इस कर देता हूँ, आप इसको कीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को पता है कि जो मेरा डायग्राम बनेगा बनेगा तो उल्टा बनेगा। ये वाली चीज़ कहाँ को आएगी, ये जो लाइन है वो इस तरह से इस तरह को आएगी। अब यहाँ पे सभी में इसी तरह को दे रखी है तो मतलब कुछ ना कुछ तो डिफरेंस है। अब पहले में देखो लाइन में कितना गैप दे रखा है, आप इसको एलिमिनेट कर सकते हो। यहाँ से आपने एलिमिनेट कर दिया, चलिए जी दूसरा बचा, तीसरा बचा। अब तीसरे में यहाँ पे देखो ये कहाँ पे जा चुका है, एक्चुअल में ऊपर है और यहाँ पे नीचे है, इसको एलिमिनेट कर सकते हो आप, आराम से कर सकते हो। यहाँ पे देखो और कहाँ गया, लास्ट वाले को देखो, इसमें और इसमें ये वाला डिफरेंस आ चुका है, मतलब इसको भी एलिमिनेट कर दोगे। अब यही आपका राइट आंसर बचेगा ऑप्शन नंबर बी, और वही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है। अब इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं ना, इसमें एग्जामिनर के पास करने को कुछ नहीं होता, छोटी छोटी गलती करता है और वही आपको देखनी होती है। आपको जस्ट ये देखना होता है कि ये आंसर क्यों नहीं होगा, जो होगा वो आपके सामने खुद आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में मेरे पास कोडिंग कोडिंग दे रखी है, बोला है दैट वाज हिज सिस्टर. अच्छा एक कॉमन कोडिंग दे रखी है तो मैं इसको लिखता हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिए। बोला दैट वाज हिज सिस्टर, इसका कोड दे रखा है B O U V Z S M N. आगे बोला this was his cat, this was his cat, इसका भी कोड दे रखा है मेरे पास Z S P T U V A. आगे बोला that was my father, that was my father, ठीक है। तो इनका कोड क्या दे रखा है B O U V X Y Z X, ठीक है जी, एक्स। चलिए अब आपसे किसका कोड पूछा है उसको निकालना है, आपने जो पूछा है उसको निकाला। आपसे पूछा है सिस्टर का, तो सिस्टर आपको कहाँ पे दिख रही है, यहाँ पे दिख रही है, तो मतलब इसको अब ढूंढना है कॉमन। तो दिस वॉज हिज, दिस, अच्छा यहाँ पे दैट है ना, तो दैट का निकाल लेते हैं। दैट का ऊपर और नीचे में मेरे को दिख रहा है यहाँ पे दैट के साथ वॉज भी है, तो पहले वॉज का निकालना पड़ेगा क्योंकि वॉज तीनों में कॉमन है, तो तीनों में एक ही कॉमन है यू वी, ठीक है। यहाँ पे आ गया यू वी, अब दैट का आ जाएगा बी ओ और इसका आ गया यू वी. हिज मेरे पास इन दोनों में कौन सा कॉमन है, जेड एस, तो सिस्टर बची तो सिस्टर का कोड बचा एम एन। तो यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ऑलरेडी ये टॉपिक मैंने कोडिंग डिकोडिंग में करवा रखा है, जिनको डाउट है जाके ज़रूर सीखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको mts में एक क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेगा। क्लियर है, कुछ नहीं करना, कॉमन ढूंढो, कॉमन ढूंढोगे तो आपके सामने आपके आंसर हो जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से आपके पास दो सेट दे रखे हैं, इनमें रिलेशन लगा के आपको वो सेट ढूंढना है जो यहाँ पे मिलता है, ठीक है। चलिए जी, आपको सेट दे रखा है twenty four, eight, six, thirty six, four, seventy two. अब क्या लॉजिक हो सकता है, तो आपको सबसे पहले वही ढूंढना है। ट्वेंटी फोर अगर मैं एट का हाफ कर देता हूँ, चार चौके सोलह, चार दूनी आठ, एक नौ, नाइन्टी सिक्स हो सकता है। थर्टी सिक्स में अगर इसका हाफ कर देता हूँ, छत्तीस दूने बहत्तर, बिल्कुल सही, एक लॉजिक मेरे पास आ चुका है। यानी कि मैं इस डिजिट को हाफ कर देता हूँ और फर्स्ट से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरी थर्ड डिजिट आ रही है। तो यहाँ पे सिक्स का मैं हाफ करता हूँ थ्री, तो बारह का थ्री टाइम्स करने पे मेरे पास आ जाता है थर्टी सिक्स। ये मेरा एक आंसर हो सकता है। यहाँ पे करके देखते हैं, टू थर्टी टू ज़ा सिक्सटी, इसका फोर नहीं होगा, ट्वेंटी एट फोर ज़ा आठ चौके बत्तीस, दो आएगा लास्ट में, नहीं हो सकता। सिक्सटीन का टू का हाफ करेंगे तो वन नहीं होगा, तो मतलब मेरा राइट आंसर आ चुका है वन। क्या लॉजिक था, इन्होंने जो आपके पास नंबर दे रखा है ट्वेंटी फोर, एट और नाइन्टी सिक्स, एट को डिवाइड किया टू से तो आपके पास आया फोर। अब जो आया फोर उसको कर दिया आपने मल्टीप्लाई तो आपके पास आ गया नाइन्टी सिक्स। फोर को फिर से टू से डिवाइड किया तो मेरे पास आया टू, थर्टी सिक्स को टू से डिवाइड किया सेवेंटी टू। अब सिक्स को डिवाइड करूंगा टू से तो आ जाएगा थ्री, ट्वेल्व का थ्री टाइम्स कितना होता है थर्टी सिक्स, उसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आराम से आप इसको कर सकते थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट आ रखा है मैथमेटिकल ऑपरेशन का। यहाँ पे मेरे को सबसे पहले पता होना चाहिए बोला क्या है। ए का मतलब है प्लस, बी का मतलब है सब्ट्रैक्शन, सी का मतलब है डिवीजन, डी का मतलब है मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पे लिख लेते हैं फोर्टी, ए का मतलब आ जाएगा प्लस थर्टी, बी का मतलब आ जाएगा माइनस फिफ्टीन, सी का मतलब आ जाएगा इंटू ट्वेंटी, डी का मतलब आ जाएगा डिवाइडेड बाय फाइव। तो यहाँ से बोर्ड मास लगाते हैं, पाँच चौके बीस, यहाँ पे आ जाएगा सेवेंटी, पंद्रह चौके साठ, सत्तर में से साठ गए बचे दस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी मेरा क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो इसका राइट आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बी। बहुत ही सिंपल, विद इन वन सेकेंड आप इसको सॉल्व कर सकते थे अगर आपको बोर्ड मास और कैलकुलेशन अच्छे से आती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि एक लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल का जो रेड कलर दिख रहा है उसको दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए चलिए जी, ये रहा मेरे पास नेक्स्ट क्वेश्चन। आपको बोला है एक पेपर है, उसको फोल्ड किया है, आपको उसको अनफोल्ड करना है और इसको बताना है आपका राइट आंसर क्या आएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करना है। तो इसकी तो मेरे को पहले बनाने पड़ेगी मिरर इमेज। क्या बनेगी, मिरर इमेज बनेगी। ये चीज़ जहाँ पे दे रखी है।
उसकी बनाओ मिरर इमेज। इसकी मिरर इमेज कैसे बनेगी आपको सबसे पहले चेक करनी पड़ेगी। यहाँ पे देखो तो इसको आप एलिमिनेट कर सकते हो क्योंकि ये इस तरफ है तो ये इन्होंने यहाँ पे इसकी मिरर इमेज गलत कर दी है, तो ये तो एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे इन दोनों को देखो, यहाँ से चलिए इसको छोड़ दीजिए, हाँ इसको छोड़ सकते हो, ये ठीक है, ये भी ऑप्शन ठीक है, ये भी ठीक लग रही है मेरे को, ठीक ठीक है। तो ऑप्शन पहला एलिमिनेट हो चुका है, दूसरा, तीसरा और चौथा बचा है, ठीक है। अब इनके बाद अगर ये इस तरह से बना है तो इसकी मिरर इमेज और इसकी मिरर इमेज में आपको फ़र्क देखना है। तो इनकी तो ठीक बनी है, यहाँ पे भी ठीक बनी हुई है, है ना। अब इसी के साथ ऊपर भी बनेगी इसकी मिरर इमेज, तो इसकी जो मिरर इमेज बनेगी वो इसी तरह से बनेगी जहाँ पे इन्होंने बना रखी, बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे भी ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसने गलत कर दी, तो ये वाला हो चुका है एलिमिनेट। मिरर इमेज का कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए इन क्वेश्चन को करने के लिए। अब इसकी मिरर इमेज बनाओगे तो ये तो इन्होंने उल्टा कर दिया, मतलब ये वाला आप एलिमिनेट कर सकते हो, इसकी मिरर इमेज बनेगी इस तरह से, उसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है जी। जस्ट आपको क्या करना होता है, इनको अनफोल्ड करने से पहले इनकी मिरर इमेज बनानी होती है। तो इसकी मिरर इमेज जैसे जैसे बनाओगे, एक सेट यहाँ पे बनेगा, फिर एक सेट यहाँ पे और एक सेट यहाँ पे, और आपका आंसर आपके सामने होगा। चलिए चलिए सिलॉक के बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं अभी तक, जो हम प्रीवियस ईयर का पेपर देख रहे हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं। बोला all W R V all M R W, सारे के सारे डब्ल्यू जो है वो वी के अंदर आते हैं, और ऑल एम आर डब्ल्यू, तो ये कुछ इस तरह से बनेगा। बोला सम बी आर एम, आपको बताना है सम बी आर एम, तो आप बोलोगे बिल्कुल ट्रू है, कुछ बी आपको एम दिख रहे हैं। आगे बोला है ऑल डब्ल्यू आर एम, नहीं है, सारे के सारे डब्ल्यू एम नहीं है, ठीक है। आगे बोला ऑल, अच्छा ऑल बी आर डब्ल्यू, क्या बी सारे के सारे डब्ल्यू हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं, मैंने आपको बता रखा है इस तरह के क्वेश्चन को कैसे देखना होता है, ठीक है। यहाँ से सिर्फ सम वाली कंडीशन ट्रू होती है, ऑल वाली बाहर को ट्रू होती है। तो ये वाले मेरे सारे के सारे हो चुके हैं फॉल्स। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो मेरा राइट आंसर आ जाएगा ओनली कंक्लूजन वन फॉलो। का राइट आंसर क्या होगा? ओनली कंक्लूजन वन फॉलो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट दे रखा है ऑर्डर और रैंकिंग का, बोला the ages of seven person, ठीक है सात पर्सन है। आगे बोला no two girls have same age, दो जो लड़कियां उनकी सेम एज नहीं दे रखी। अब पहले बना लेते हैं one two three four five six seven. अब यहाँ पे देखते हैं जी थ्री की उम्र महज दो लड़कियों से कम है, मतलब जी थ्री जो है दो लड़कियों से कम है, बाकी सभी से ज़्यादा है। तो यहाँ पे मैं बना लेता हूँ जी थ्री की दो से कम है, बाकी सभी से ज़्यादा है, तो जी थ्री मेरा डेफिनेटली यहाँ पे आएगा। अगर मैं इसको इस तरह से बनाता हूँ।
ठीक है, दो से कम है, एक दो से कम है, बाकी सभी से ज़्यादा है। आगे क्या बोला, G one is greater than G one is greater than G four and G seven, ठीक है। आगे बोला the age of G six is the lowest, G six क्या आ जाएगी आपकी, लोएस्ट आ जाएगी। Age of G five is not the highest, G five आपका यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। And is greater than G one, G five जो है ना जी वन से ग्रेटर है, इतना तो मेरे को पता है। अब आपको बताना है how many girls is greater than G five, G five से कितनी ग्रेटर है। अब आपको पता है जी वन आपका यहाँ पे आ सकता है, तो जी फोर सेवन यहाँ पे आ जाएगा, जी फोर जी सेवन यहाँ पे आ जाएगा, क्लियर है, क्योंकि जी वन इन दोनों से तो बड़ा है और जी वन से बड़ा जी फाइव, जी फाइव यहाँ पे नहीं आ सकता तो जी फाइव आपका यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे जो आएगा वो आ जाएगा आपका जी टू आ जाएगा, यानी कि जी टू सबसे बड़ा है आपके लिए। अब आपसे पूछा है how many girls are greater than G five, G five से कितनी बड़ी है गर्ल्स, तो एक ही बड़ी है, इसमें राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए वन, इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है जी। अगर आपको ऑर्डर और रैंकिंग में कोई दिक्कत आती है तो मेरे को ज़रूर बताइएगा, मैं इसको पूरा का पूरा डाउट में सॉल्व करवा दूंगा। कोई भी आपको डाउट है तो बता दीजिए, मैं सॉल्व करवा दूंगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से आपके पास एक फिगर दे रखी है, आपको बता रहे हैं इनसे आप कौन से फिगर ड्रॉ कर सकते हो, कौन सा फिगर आप बना सकते हो, तो आपको ये फिगर बनानी है। चलिए तो इसको देखते हैं वो कौन सा फिगर आप यहाँ पे बना सकते हो। आपको उसने डेफिनेटली पहली चीज़ दे रखी है कि रोटेशन नॉट अलाउड, आपको क्या दे रखा है कि रोटेशन आपको अलाउड नहीं है। इस क्वेश्चन को आपको खुद ही कर लेना है, क्यों? क्योंकि बहुत ईजी होता है, जस्ट आपको ढूंढना होता है कौन सा रोटेट नहीं हो रहा। तो अगर आप यहाँ पे देखो ना तो मेरे को ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है। कैसे? यहाँ पे देखो कुछ इस तरह से इसकी वेंड, इसकी डायग्राम ये बन रही है, ये वाला आप यहाँ से ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। ये आपको यहाँ पे दिख रहा है और यही आपका ड्रॉ हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये वाला ऐसा तो कहीं पे भी नहीं दिख रहा, अगर इसको देखो तो ये भी नहीं दिखेगा, ये तो उल्टा ही कर दिया, ये तो अच्छा एक मिनट, नहीं ये तो नीचे से नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर बी है जो आप बना सकते हो, ठीक है। राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट आ रखा है नंबर सीरीज का, आपके पास एक नंबर सीरीज दे रखी है, आपको फाइंड आउट करना है कौन सा सीरीज को फॉलो नहीं कर रहा। तो मैं इसको लिखता हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिए। Two three six eighteen one zero eight one nine six, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो यहाँ पे वन पॉइंट फाइव, बिल्कुल सही। इन्होंने क्या कर रखा है, सीरीज देने आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए अलग सी दी है, कुछ नहीं किया है।
ये जो प्रीवियस लेटर है उससे मल्टीप्लाई करके नेक्स्ट लेटर निकाला। जैसे यहाँ पे थ्री प्रीवियस से मल्टीप्लाई करके नेक्स्ट, सिक्स प्रीवियस से मल्टीप्लाई करके नेक्स्ट। अब यहाँ पे 18 को निकाल वन जीरो एट को निकालने के लिए आपको सिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा, करके देख लेते हैं। एटीन सिक्स या कितने होते हैं, वन जीरो एट ही होते हैं, पता है हमारे को। अब यहाँ पे डेफिनेटली इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 18 से। तो 108 को 18 से करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा four six eight eight zero one, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर आठ छः चौदह आठ एक नौ वन नाइन फोर फोर। लेकिन इसने आपको क्या दे रखा है, one nine six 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 four, यानी कि आपका ऑड वन या मैं बोलूँ रॉन्ग सीरीज कौन सी है, ऑप्शन नंबर डी वन नाइन सिक्स फोर। यहाँ पे आना क्या चाहिए था वन नाइन फोर फोर, उसने क्या दे के रखा है वन नाइन सिक्स फोर, यही आपका क्या आएगा, गलत आंसर होगा। क्लियर है जी। तो जस्ट आपने जैसे ही सीरीज देखी आपके सामने इसका आंसर था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से एक लेटर सीरीज का क्वेश्चन है। क्या दे रखा है, F A N J D P N G R, आपको नेक्स्ट लेटर ढूंढना है। एन पी पी आर, यहाँ पे देखो fourteen plus two sixteen, sixteen plus two eighteen, eighteen plus two twenty, twenty पे टी आता है, टी वाला सिर्फ एक ही ऑप्शन है, तो आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा, आर जे टी। क्लियर है। इस तरह से आप ऑप्शन के साथ खेल सकते हो अगर आपको ऑप्शन के साथ खेलना आता है, ठीक है। राइट आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर सी। चलिए जी चलिए जी, तो ये थे मेरे पास आज के 25 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ आपने सारे के सारे क्वेश्चन ट्राई किए होंगे। आप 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 मेरे को अपना स्कोर भी बता सकते हो कि 25 में आपने कितने ठीक किए, कितने गलत हुए। अगर आज का सेशन अच्छा लगा है तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।